तो हेलो गाईज मैंने में मानिक और बेसिकल जनाब हम भी हदयाना कही है तो बात यह कि कहां के हैं कहां नहीं है वो अलग चीज़ है लेकिन सब इस इंसान है तो दिल हर को लगा लेता है और यहां तक जो भी आएं आप लोग सब दिलदार बैटे हैं जिन्होंने कभी और इस दोर्टा दालियों जएत तो शुरू करता हूं एक ऐसे सफर को अग्रय आपको लेकर चलता हूं आपको इसमिलाता हूं देखते हैं कहा निकाहां तक चलती है तो पहला मुशारा शुरू करता हूं मत पूछना उस तकीये से, मत पूछना उस तकीये से उसकी रूई क्यों सिकुडी है, मेरे बेचैन होने पर ना जाने वो कहां कहां से उखडी है, बिना कुछ बोले, वो क्यों भीगता रहा, हाँ जायज है उसका रूठना भी, बस गुजारिश इतनी सी है, उससे कोई सवाला कि और बंचब उस्ख--" मेरे हलाप मत पूसना." कि ना कर शोर इस दिल में तेरी निगाहों से, ना कर शोर इस दिल में तेरी निगाहों से, यहां से तुफान बड़ी खामोशी से निकलता है, यूना चेड़ बरसों पुराने ज़जबातों को कि यहां से इनसान बड़ी खामोशी से निकलता है एक और लिखा है तेरे हिस्से की खुशियां रखी है संभाल कर यह कुछ इस तरह है कि हम सभी कुने चाय से बड़ा प्यार है इस दुनिया के किसी भी क्वोने में चले जाएं लेकिन चाय हमारे साथ जाती है तो यह थोड़ा घंबीर शेर है आप लोग अगर थोड़ा सा ध्यान यहां लगाएं और मैसूस करें इसको तो हो सकता है आपको वहां तक यह शेर ले जाए जहां तक आप कभी आज तक ना गए हो तो सुनाता हूं मुर्शद तेरे रंग भी बड़े बेढ़न हैं कि हम जिसे निहारते हैं इन आखों से वो बड़ी दूर चला जाता है वो लड़का फिर शामों में खुद को खेला पाता है बता कितनी और कदर करें तेरी निकाशी की बेकदरों के यहां तो जिसम से खेला जाता है खेल उन्हें जाना भी वहाँ है जहां कदर नहीं कोई और तू आसमा में बैठा हमेश्क सिकाता है यह इश्क फिर किसी के काम नहीं आएगा अगर मेरा महबूख इस शाम नहीं आएगा क्यों बर्बाद करता है किसी और की जिंदगी को तुझे क्या लगता है हमसे रिष्टा बनाने फिर को इन्सान नहीं आएगा है कि जैसे न हम अपने महजोब कि शहर में हैं और लेकिन उसका भी हमें मतलब कोई सहारा नहीं मिल रहा है उसके शहर में होते हो भी हम उसका भी सहारा नहीं है तो उसके जैसे auto तेरे शहर की इन गलियों का किनारा ढूंड रहा हूं, हाँ सच है तेरे शहर में भी कोई सहारा ढूंड रहा हूं, कोई मिल जाए ठीकाना तुम्हारे दिल को ठहरने का तो बताना, वरना अभी भी मैं थड़कनों में नाम तुम्हारा ढूंड रहा हूं, वरना अभी मैं थड एक आखरी शे सुनाता हूँ क्योंकि वक्त की इजादत नहीं होगे इतनी हमारे बाद उसे ना जाने किसने अपना माना होगा हमारे बाद उसे ना जाने किसने अपना माना होगा शब्दों से तो कहते नहीं वो ना जाने रू से रू तक किसने उसे जाना होगा आखिर उसका फिकर ही रहा साथ मेरे मुझसे क्या क्या लिखवा रही है मुझे अब जाना होगा यारो मुझे उसकी आवास बुला रही है शब्रया दो